क्वेश्चन नंबर 13 है हमारे पास Exercise 6.1 से। A balloon which always remains spherical has a variable diameter this. Find the rate of change of its volume with respect to x. ये हमें फाइंड करना है, बी वेरी केयरफुल। ओके, तो फाइंड क्या करना है हमें? हमें dv upon dx find करना है। क्वेश्चन में डायमीटर गिवन है, तो डायमीटर ये है three upon two two x plus one. तो रेडियस क्या होगा? रेडियस डायमीटर का हाफ हो जाएगा, यानी इसका हाफ कर देंगे हम, हाफ ऑफ द डायमीटर। और ऐसा हम क्यों कर रहे हैं? क्योंकि वॉल्यूम का भी हम फॉर्मूला लिखेंगे और वॉल्यूम के फॉर्मूले में रेडियस होता है, तो हमें रेडियस निकालना है, फिर जाके हम वॉल्यूम का फॉर्मूला लगाएंगे तो हमारे पास एक प्रॉपर फंक्शन बन जाएगा। तो यहाँ पे हाफ इंटू डायमीटर यानी three upon two two x plus one, तो ये हो जाएगा three upon four two x plus one. ये है रेडियस। ओके, अब आप सोचोगे इतना सा स्पेस क्यों छोड़ा, क्योंकि v हमने लिख दिया है, हमें लिखना चाहिए let the volume be v। Radius को हम r ले लेते हैं, तो रेडियस हमारे पास आ चुका है। ऑलराइट, तो आगे कैलकुलेट करते हैं। वॉल्यूम होता है four upon three pi r cube. Four upon three pi r की जगह पे हमें क्या लिखना है, three upon four two x plus one cube. अब ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, ये सिक्सटी फोर, तो सिंप्लीफाई करेंगे थ्री से कट जाएगा तो ये आ जाएगा नाइन, है ना भाई। थ्री का क्यूब करेंगे ट्वेंटी सेवन आएगा, थ्री से कटेगा नाइन आ जाएगा और नीचे सिक्सटीन आ जाएगा। ये है pi and two x plus one की पावर थ्री। देयरफॉर अब हमें इसे डिफ्रेंशिएट करना है, तो d v upon d x क्या होगा, इसे डिफ्रेंशिएट करना है नाइन अपॉन सिक्सटीन पाई, और इसे हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो थ्री आगे आएगा और टू एक्स प्लस वन पावर में ये टू आ जाएगा, ठीक है। और अंदर को अंदर डिफ्रेंशिएट करेंगे हम तो ये टू आ जाएगा, chain rule, you know, I am sure आप इससे अवेयर होंगे। टू से ये कटा एट और ये आ जाएगा यहाँ पे नौ तिया सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन अपॉन एट पाई और यहाँ पे टू एक्स प्लस वन स्क्वायर, और ये हमारा आंसर आ चुका है। तो I hope आपको ये सोल्यूशन अच्छे से समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर 14 है, sand is pouring from a pipe at the rate of this. The falling sand forms a cone on the ground in such a way that height of the cone is always 1/6 of the radius of the base. How fast is height is increasing when height is this? Okay, okay, मैं आपको क्वेश्चन समझाता हूँ। एक पाइप से सैंड गिर रहा है और नीचे एक ढेर बन रहा है, तो ढेर कुछ इस तरह से बन रहा है सैंड का। ये एक ऐसा कोनिकल शेप का एक, एक ढेर सा जैसे बनता है ना, एक हीप सा, ये बन रहा है। इसकी ये हाइट है और ये रेडियस है, ये हाइट है और ये रेडियस है। क्वेश्चन में ये कहा गया है कि जो हाइट है वन सिक्स्थ है रेडियस की, ये यहाँ पर ये स्टेटमेंट कही गई है। और हमें फाइंड क्या करना है ये सब हम लिखते हैं, ओके। लेकिन शुरुआत हम करेंगे कि let h be the height and r be the radius of the cone. और यहाँ पे आपको फिगर बनाने की ज़रूरत नहीं है, इसका ध्यान रखना, ओके। ये बस मैंने आपकी सुविधा के लिए बनाया है। क्वेश्चन में क्या क्या गिवन है ये लिख देते हैं। सबसे पहली बात, पाइप से सैंड गिर रहा है, वो इस रेट से गिर रहा है, तो क्या गिवन है, कैसे पता चलेगा कि गिवन क्या है? यूनिट, मैं आपको हमेशा कहता हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है यूनिट्स। यूनिट देखो, यूनिट में है centimetre cube per second. Centimetre cube होता है वॉल्यूम, है ना, वॉल्यूम का यूनिट, और सेकंड टाइम, यानी बेसिकली क्वेश्चन में उन्होंने दिया है D V upon D T, ये दिया है 12 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड, यहाँ पे वी है वॉल्यूम, ओके। इसके अलावा क्या गिवन है, height is one sixth of the radius, तो ये भी गिवन है। और how fast is height increasing when height, अच्छा तो और हाइट साथ में गिवन है 4 सेंटीमीटर, और हमें D H upon D T find करना है। ठीक है, क्वेश्चन समझ आ गया अच्छे से। ऑलराइट, अब यहाँ पर हम वॉल्यूम ऑफ द कोन का फॉर्मूला लगाते हैं। तो volume of the cone V हमने पहले ही लिखा हुआ है कि volume of the cone V है, तो ये होता है one upon three pi r square h. Formulas आपको अच्छे से ध्यान होने चाहिए। अब इसे हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, लेकिन यहाँ पर दो वेरिएबल हैं, एक आर है और एक एच है, और यहाँ पर उनके बीच में रिलेशन गिवन है जिससे कि हम आराम से सिंगल वेरिएबल में इसे कन्वर्ट कर सकते हैं ताकि चीज़ें बिल्कुल स्मूथ रहेंगे रहें आगे से। तो यहाँ पे आर की जगह पे हमें पुट करना है क्या, देखो आर क्या होगा, सिक्स का उधर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये सिक्स एच हो जाएगा और ये हो जाएगा one upon three pi into thirty six h square ये है और एक एच ये है तो एच क्यूब हो गया है। ये कटेगा तो ये ट्वेल्व आ जाएगा और ये वॉल्यूम आ चुका है यहाँ पे ट्वेल्व पाई एच क्यूब, किसके टर्म्स में? ओनली एच के टर्म्स में। और क्यों हमने ऐसा किया है? क्योंकि हमारे पास d h upon d t है। अगर हमारे पास d r upon d t होता तो हम फिर आर की टर्म्स में लिखते, हम उस केस में एच की जगह पे ये वैल्यू पुट करते ताकि सब आर में आ जाए। But because d h upon d t पूछा है तो इसीलिए अब हम सब कुछ एच में है और अब यहाँ पे हम इसे डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो देखो v है ट्वेल्व पाई एच क्यूब, तो d v upon d t हो जाएगा ट्वेल्व पाई कांस्टेंट है एज इट इज़ आएगा, ये है थ्री एच स्क्वायर और साथ में d h upon d t भी आ जाएगा बिकॉज टी के रिस्पेक्ट में हो रहा है। वैल्यूज पुट करते हैं, d v upon d t question में गिवन है तो ये आ जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व पाई थ्री और एच भी गिवन है दैट इज फोर स्क्वायर है ना, थ्री इंटू फोर स्क्वायर, और ये तो हमें फाइंड करना है। तो बस सब कुछ यहाँ पर आ ही चुका है और अब आसानी से हम ये फाइंड कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा ट्वेल्व से ट्वेल्व कट जाएगा, यहाँ पे वन आ जाएगा और ये हो जाएगा वन अपॉन, ये हुआ फोर का स्क्वायर सिक्सटीन हुआ, सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट, तो ये हो, हो जाएगा forty eight, one upon forty eight pi. समझ गए आप? सिंपल कैलकुलेशन है। और यूनिट क्या होगी इसकी? तो देखो हाइट किस में है, सेंटीमीटर में है, तो ये है सेंटीमीटर पर और टी टाइम सेकंड में है तो सेंटीमीटर पर सेकंड ये यूनिट आ गई है। And this is our answer. तो आई होप आपको ये सोल्यूशन अच्छे से समझ आया होगा।